दोस्तों अगर आप ये सीखना चाहते हैं कि हम कैसे Google से क्वेश्चन को copy paste करके Educational video बना सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपको Google से क्वेश्चन को copy paste करके जीके जीएस वाली क्विज वीडियो बनाना है तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, Google क्रोम ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैं सर्च कर लेता हूँ GK question answer for railway exam in Hindi. जैसे ही दोस्तों आप Google में सर्च करेंगे GK question answer for railway exam in Hindi, या आप अगर GK question answer in Hindi लिख करके भी अगर आप इस तरह से Google पे सर्च करते हैं तो दोस्तों आपको इस तरह का वेबसाइट बहुत सारा मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, कोई भी एक वेबसाइट यहाँ से ओपन कर लेनी है। इस तरह से दोस्तों आप कोई भी एक वेबसाइट ओपन कर लेंगे जहां से दोस्तों आपको जीके के क्वेश्चन और ऑप्शन मिल जाए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक न्यू टैब ओपन करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे Google में टाइप करना है EdTech Mitra, EdTech Mitra template और एंटर कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप Google में EdTech Mitra Template लिख करके सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा EdTech Mitra Template। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना है। थोड़ा सा वेट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे कि आपके सामने एक वेबसाइट ओपन हो गई है। इस तरह से स्क्रॉल करेंगे तो दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है बहुत सारा Template दिखने लग गया है। अब दोस्तों आपको जो भी Template पसंद आता है तो दोस्तों आप इस Template को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों जब आपका Template डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इन दोनों Template को इस तरह से सेलेक्ट करना है। को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद दोस्तों आप इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसे कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इसे क्लोज कर देना है या इसे मिनिमाइज कर देना है, ठीक है। हमने मिनिमाइज कर दिया है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, दिस पीसी के ऊपर डबल क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग सी ड्राइव को ओपन करेंगे, जिसमें दोस्तों कुछ इस तरह का आइकन बना रहेगा। आप इस ड्राइव को ओपन करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें एक फोल्डर मिलेगा प्रोग्राम फाइल, आपको प्रोग्राम फाइल को ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों इसमें एक फोल्डर मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, आपको इसके अंदर चले जाना है।
उसके बाद दोस्तों आपको एक और फोल्डर मिलेगा रूट का, आपको रूट में चले जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको एक और फोल्डर मिलेगा डॉक्यूमेंट्स थीम, आपको दोस्तों डॉक्यूमेंट्स थीम वाले फोल्डर में आ जाना है। ठीक है, मैंने आपको क्या बताया कि सबसे पहले आपको दिस पीसी के ऊपर क्लिक करना है, फिर दोस्तों आपको लोकल डिस्क सी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको प्रोग्राम फाइल में आना है। उसके बाद दोस्तों आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नाम का एक फोल्डर मिलेगा, उसके अंदर आना है। उसके बाद दोस्तों आपको रूट नाम का फोल्डर मिलेगा, उसके अंदर आना है। और उसके बाद दोस्तों आपको एक फोल्डर मिलेगा लास्ट में डॉक्यूमेंट्स थीम सिक्सटीन। तो दोस्तों आपको इस फोल्डर के अंदर आ जाना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है और आपने जो Template वहाँ पे कॉपी किया है डाउनलोड फोल्डर से, उसे आपको दोस्तों यहाँ पे ला करके क्या करना है, पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने ऑलरेडी जो है इस Template को पेस्ट करके रखा है, इसलिए यहाँ पे दोस्तों रिप्लेस करने का ऑप्शन आ रहा है। लेकिन दोस्तों आपके केस में क्या होगा कि यहाँ पे जो है जैसे ही पेस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे इस तरह का यहाँ पे चीजें आएगी। आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है और जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू और जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये Template यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है, बस इसे क्लोज कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी में यहाँ पे आपको सर्च करना है PowerPoint. ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आप सर्च करेंगे PowerPoint तो दोस्तों यहाँ पे ये आ जाएगा एम एस PowerPoint। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस PowerPoint को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से ब्लैंक स्लाइड सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों आप सबसे पहले अपने लैपटॉप या पीसी में एम एस PowerPoint एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, डिजाइन के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, डिजाइन टाइप के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ डिजाइन टाइप के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है वो Template मिल जाएंगे। अगर यहाँ पे दोस्तों वो Template नहीं मिल रहा है तो दोस्तों आप यहाँ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये Template आ जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों मैं ये वाला Template ले लेता हूँ। ठीक है, तो ये वाला Template हमने ले लिया है। और उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से इस Template को यानी कि इस स्लाइड को यहाँ पे सबसे पहले मैं डिलीट कर दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि अभी जो है कोई भी स्लाइड नहीं है। तो इस तरह से दोस्तों हम पुराने स्लाइड को डिलीट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग न्यू स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है न्यू स्लाइड, आपको न्यू स्लाइड के ऊपर क्लिक करना है। और फिर दोस्तों आप सबसे पहले इस वाले थीम को सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा वेलकम, तो दोस्तों आपको यहाँ पे लिख देना है वेलकम। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, न्यू स्लाइड के ऊपर क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से ए बी सी डी कोई भी एक स्लाइड ले लेंगे। जैसे कि दोस्तों यहाँ से मैं ए स्लाइड ले लेता हूँ।
जैसे ही दोस्तों हमने ये स्लाइड यहाँ पे ऐड किया है वैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सभी चीज़ें बनी बनाई आ गई है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे क्वेश्चन को copy paste करना है, यहाँ पे ए ऑप्शन को copy paste करना है, यहाँ पे बी ऑप्शन को copy paste करना है और यहाँ पे सी ऑप्शन को copy paste करना है और यहाँ पे डी ऑप्शन को copy paste करना है। तो दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसे मिनिमाइज करूँगा और उसके बाद दोस्तों हमने जो Google में ये वाला वेबसाइट ओपन करके रखा है, ठीक है, तो दोस्तों इस वेबसाइट पे आएंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ से जो है कोई भी एक सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देख लेता हूँ कंप्यूटर जीके, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से मैं कंप्यूटर जीके, आपको दोस्तों जो भी सब्जेक्ट पढ़ाना है उससे रिलेटेड दोस्तों आप यहाँ पे जीके क्वेश्चन ओपन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से क्वेश्चन को सेलेक्ट करेंगे और इसे कॉपी करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग इसे मिनिमाइज करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग एम एस PowerPoint में आएंगे, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसे कंट्रोल we से इसे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर दोस्तों हम लोग वेबसाइट पे जाएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग ए ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे, अल्ट टैब से PowerPoint में आएंगे और यहाँ पे दोस्तों इस ऑप्शन को पेस्ट कर देंगे, ठीक है। बैक स्पेस से थोड़ा सा मैं इसे सही कर लूँगा। फिर दोस्तों मैं वेबसाइट पे आऊँगा, यहाँ से दोस्तों मैं बी ऑप्शन को सेलेक्ट करूँगा, कॉपी करूँगा और यहाँ पे दोस्तों मैं आकर के इसे पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। फिर दोस्तों मैं वेबसाइट पे आऊँगा और यहाँ से दोस्तों मैं सी ऑप्शन को सेलेक्ट करूँगा, कॉपी करूँगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आकर के इसे पेस्ट कर दूंगा। फिर दोस्तों यहाँ मैं क्लिक करूँगा, वेबसाइट पे आऊँगा और यहाँ से दोस्तों मैं डी ऑप्शन को सेलेक्ट करके कॉपी करूँगा और यहाँ पे आकर के दोस्तों मैं डी ऑप्शन को कंट्रोल भी दबा करके पेस्ट कर दूंगा। जब दोस्तों हमारा copy paste का काम हो जाएगा उसके बाद दोस्तों मैं रीसेट के ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें कुछ इस तरह से विजुअल होने लग जाएगी। उसके बाद दोस्तों मैं इस पर क्लिक करूंगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं इसे सेंटर कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग वापस से वेबसाइट पे जाएंगे और उसके बाद दोस्तों शो आंसर पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग शो आंसर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख लेंगे कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। जैसे कि दोस्तों हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इसका करेक्ट आंसर सी है। तो दोस्तों हम लोग PowerPoint में आएंगे, PowerPoint में आने के बाद दोस्तों हम लोग लेआउट में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों सी लेआउट अप्लाई कर देंगे, ठीक है, सी स्लाइड अप्लाई कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर सी बताने लग जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों वापस से हम लोग न्यू स्लाइड पे क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों ये वाली स्लाइड ऐड कर देंगे और यहाँ पे दोस्तों मैं क्वेश्चन नंबर टू लिख दूंगा और इसे सेलेक्ट करूंगा। इसे दोस्तों मैं थोड़ा सा बड़ा कर लूंगा, यहाँ से बोल्ड करना चाहें तो दोस्तों आप यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं। फिर दोस्तों हम लोग न्यू स्लाइड पे क्लिक करेंगे यहाँ से, ठीक है। उसके बाद कोई भी एक स्लाइड ले लेंगे और उसके बाद दोस्तों दोबारा से हम लोग वेबसाइट पे जाएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग क्वेश्चन नंबर टू को सेलेक्ट करेंगे, कॉपी करेंगे।
चलिए तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जो है सभी चीज़ें copy paste कर दिया है, लेकिन copy paste करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फॉन्ट जो है यहाँ पे सही से विजुअल नहीं हो रहा है, यानी कि यहाँ पे जो भी चीज़ें हमने टाइप किया है वो सही से विजुअल नहीं हो रहा है। तो दोस्तों चीज़ों को सही से विजुअल होने के लिए, सही से चीज़ों को दिखाने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे रीसेट के ऊपर क्लिक करना होगा। और जैसे दोस्तों हम लोग रीसेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सभी चीज़ें अच्छे से दिखने लग जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग इसे यहाँ से सेंटर कर लेंगे। अब दोस्तों हमें क्या करना है, शो आंसर पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों हम लोग देखेंगे कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बी है। तो दोस्तों हम लोग लास्ट में क्या करेंगे, लेआउट में जाएंगे और यहाँ से बी स्लाइड अप्लाई कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा दूसरा स्लाइड भी बन जाएगा। अब दोस्तों हमें तीसरा स्लाइड बनाना है तो दोस्तों हम लोग न्यू स्लाइड पे क्लिक करेंगे, यहाँ से दोस्तों एक नया स्लाइड ऐड करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन टाइप कर देंगे। उसके बाद दोस्तों फॉन्ट साइज थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और उसके बाद दोस्तों इसे बोल्ड कर देंगे। उसके बाद दोस्तों न्यू स्लाइड पे क्लिक करेंगे और फिर से एक नया स्लाइड ऐड करेंगे और यहाँ पे दोस्तों अब हम लोग जो है दूसरा क्वेश्चन copy paste कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से दोस्तों मैं क्वेश्चन नंबर तीन सेलेक्ट करके कॉपी करूंगा और यहाँ पे दोस्तों मैं पेस्ट कर दूंगा। वापस से वेबसाइट पे आऊँगा, यहाँ से दोस्तों मैं ऑप्शन को सेलेक्ट करूंगा, कॉपी करूंगा और यहाँ पे आकर के दोस्तों मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों मैं दोबारा से वेबसाइट पे आऊँगा। वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों यहाँ मैं शो आंसर पे क्लिक करूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से इसका आंसर देख लूंगा और आंसर देखने के बाद दोस्तों जो हमारा करेक्ट आंसर होगा उसके अकॉर्डिंग दोस्तों हमें क्या करना है, लेआउट यहाँ से चेंज कर देना है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर सी है, तो यहाँ से मैं सी लेआउट अप्लाई कर दूंगा। तो इस तरह से दोस्तों हमारा जो है ये PowerPoint प्रेजेंटेशन बन जाएगा। जब दोस्तों ये आपका PowerPoint प्रेजेंटेशन बन जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, स्लाइड शो पे क्लिक करना है। स्लाइड शो पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्लाइड रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से फ्रॉम बिगिनिंग पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको स्टार्ट रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से चीज़ें आ जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको एंटर की प्रेस करते जाना है, यहाँ पे चीज़ें आती जाएगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है चीज़ों को आप एक एक करके एक्सप्लेन करते जाएंगे, पढ़ाते जाएंगे। आपको टाइमर चलाना है तो दोस्तों आप एंटर की प्रेस करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये चीज़ें चल जाएगी, ठीक है। जैसे ही दोस्तों आप एंटर की प्रेस करेंगे तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो यहाँ पे इस तरह से शो हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करना है तो दोस्तों आप एंटर की प्रेस करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सभी चीज़ें आती जाएगी, इसे आप एक्सप्लेन करते जाएंगे, पढ़ाते जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको टाइमर चलाना है तो आपको एंटर की प्रेस कर देना है।
Time's over.
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको करेक्ट आंसर शो कराना है तो दोस्तों आपको एंटर की प्रेस कर देना है।
And the correct answer is.
और जैसे ही दोस्तों आप एंटर की प्रेस करते हैं तो दोस्तों जो इसका करेक्ट आंसर है वो कुछ इस तरह से विजुअल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट स्लाइड चलानी है तो दोस्तों आपको एंटर की प्रेस कर देना है। फिर दोस्तों आप जैसे एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों ये तीसरा क्वेश्चन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सभी ऑप्शन आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको टाइमर चलाना है तो दोस्तों आप जैसे एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे टाइमर चल जाएगा।
Time's over.
टाइमर चल गया है। अब दोस्तों हमें करेक्ट आंसर शो कराना है तो दोस्तों इसके लिए एंटर की प्रेस करेंगे
And the correct answer is.
और जैसे ही दोस्तों हम लोग एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बता देगा। उसके बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, इसे बता देंगे कि इसका करेक्ट आंसर ये है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग एंटर की प्रेस करेंगे तो इस तरह से दोस्तों हमारा जो है ये स्लाइड रिकॉर्ड हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा PowerPoint प्रेजेंटेशन भी बन गया है और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि इसमें ऑडियो भी रिकॉर्ड हो गया है। यहाँ पे दोस्तों आप क्लिक करके इसे
दोस्तों आप जैसे एंटर की प्रेस करें।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें ऑडियो भी रिकॉर्ड हो गया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, फाइल के ऊपर क्लिक करना है। फाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा क्रिएट ए वीडियो, आपको इसके ऊपर डबल क्लिक कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से कोई भी एक फोल्डर सेलेक्ट करेंगे, डेस्कटॉप फोल्डर सेलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं इसका इस वीडियो का कुछ भी नाम दे दूंगा और उसके बाद मैं सेव के ऊपर क्लिक कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों मैं थोड़ा सा वेट करूंगा, यानी कि जब तक दोस्तों ये वाला प्रोसेसिंग चल रहा है तब तक दोस्तों मैं यहाँ पे थोड़ा सा वेट करूंगा। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो प्रोसेसिंग है वो कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसे क्लोज कर देंगे, ठीक है, इसे डोंट सेव कर देते हैं। आप सेव करना चाहें तो दोस्तों आप इसे सेव भी कर सकते हैं। अब दोस्तों चलिए मैं आपको इसे थोड़ा सा प्ले करके दिखा देता हूँ। इसका दोस्तों मैंने ऑडियो जो है म्यूट कर दिया है, ठीक है, ताकि मैं चीज़ों को अच्छे से आपको बता सकूं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा जो है ये जीके वीडियो बनके रेडी हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप Google से copy paste करके GK quiz video बना सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि Google से कंटेंट को copy paste करके जीके वीडियो बनाना कितना आसान है। I hope दोस्तों कि आज के इस वीडियो में जो भी चीज़ें मैंने आपको बताया है, सिखाया है, समझाया है, ये आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये tutorial पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर आप EdTech Mitra चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं।